पहला क्वेश्चन है। अब इसको बनाते हैं। बहुत अच्छे से जिनको ग्राफ बनाना नहीं आता है इलेवेंथ क्लास में डिलीटेड था, हो सकता आपने सीखा, हो सकता ना सीखा हो। तो मैं ये मान के चल रहा हूँ आपने नहीं आता, आपको कुछ भी ज़ीरो लेवल से आपको सिखाऊँगा, सीधे क्वेश्चन से, ठीक है? और सारे क्वेश्चन एक जैसे ही हैं। तो क्या लिखा है? हमें मैक्सिमाइज करना है इस जेड को। तो ये तो चीज बात की है, ये जो जेड दिया होता है कि इसको मैक्सिमाइज करो, यानी इसकी मैक्सिमम वैल्यू बताओ या इसकी मिनिमम वैल्यू बताओ, फिलहाल तो मैक्सिमम पूछा है, तो वो डिपेंड करेगा x और y की वैल्यू पे। किस पे डिपेंड करेगा? X और y की वैल्यू पे। अब बात ये आती है कि x और y की वैल्यू हम क्या पुट करें, है कि नहीं? X और y की वैल्यू क्या पुट करें, तो उसके लिए जो हमें कॉन्स्टेंट्स यहां पे दे रखा है, और ये मैंने बोल दिया कॉन्स्टेंट्स क्या है, कंडीशंस। तो इन कंडीशन के अकॉर्डिंग हमें ग्राफ बनाना है और उसमें देखना है कि x की और y के लिए हम क्या ले सकते हैं, ठीक है। तो देखो क्या करना है। सबसे पहले हमें एक दे रखा है graph x plus y less than four, एक है x ग्रेटर देन जीरो, एक हमारे पास क्या है x ग्रेटर देन जीरो और एक क्या है y ग्रेटर देन जीरो, इस तरीके से दे रखा है। तो आप सबसे पहले इस लाइन को ड्रॉ करेंगे। अब यहां तो इनइक्वलिटी है, तो जब भी इनइक्वलिटी हो तो सॉल्व करने के लिए हम इसको कंसीडर कर लेते हैं क्या, इक्वल टू, यानी कंसीडर कर लेंगे कि ये x plus y is equal to four है। क्या है? X plus y equal to four. अब आप मुझे बताओ, क्या ये लाइन हम बचपन में ड्रॉ नहीं करते थे, x plus y equal to four? आप कहोगे हाँ सर ये तो बचपन में करते थे। कैसे? कि अगर ये हमारी एक टेबल है एक्स वाई, एक्स जीरो और वाई जीरो रख के कर लेते थे, तो अगर मैंने एक्स को जीरो पुट करा तो वाई कितना आएगा, जीरो करो पुट, वाई फोर आएगा, और वाई को जीरो पुट करा तो एक्स कितना आएगा, फोर। तो यहां पे पॉइंट आएगा फोर कॉमा जीरो, ये आएगा जीरो कॉमा फोर। अब इन दो पॉइंट से हम लाइन ड्रॉ कर लेंगे। क्या करेंगे, इन दो पॉइंट से हम लाइन ड्रॉ कर लेंगे। तो ये एक्स एक्सिस है, ये वाई एक्सिस अगर है, तो फोर कॉमा जीरो की बात करूं तो one two three four, four comma zero कहीं यहां हो जाएगा, ठीक है। और यहां पे one two three four, zero comma four हमारा मान लो यहां हो गया, जीरो कॉमा फोर, ठीक है। अब इस लाइन को ड्रॉ कर दो, हमने लाइन ड्रॉ कर दी, तो हमारी ये लाइन तो आ गई x plus y equal to four. Sir आप बोलोगे सर यहां तो इनइक्वलिटी था, तो इनइक्वलिटी का रोल क्या है फिर, ठीक है। इनइक्वलिटी का रोल ये है कि अगर आपको x plus y less than equal to four दे रखा था। तो अब आप ये याद रखना, जो आपने लाइन ड्रॉ की है, ये जो आपने लाइन ड्रॉ की है, इस लाइन का आंसर अगर x plus y equal to four होता तो हमारा यही लाइन आंसर है, यही लाइन है, यही लाइन होती है आंसर। लेकिन अगर इनइक्वलिटी चाहे वो लेस देन हो चाहे ग्रेटर देन हो, तो आंसर लाइन के या तो इस साइड माना जाता है या इस साइड होता है। मतलब इस लाइन के या तो इस साइड या लाइन के इस साइड होता है। ठीक है, क्लियर हो रही बात? मतलब क्या, अगर x plus y equal to four सिर्फ होता तो लाइन हमारी ये है, लेकिन अगर x plus y less than equal to है, मतलब लेस देन का साइन है या ग्रेटर देन का भी होता, तो माइंड में ही रखना कि हमारा आंसर ये तो इस साइड होगा या इस साइड। अब डिसाइड कैसे करें इसको? डिसाइड करने का बस एक सिंपल फंडा है। यहां ओरिजिन है हमारा जीरो कॉमा जीरो। अगर हमारा गिवन जो लाइन है, जो इनइक्वलिटी है, अगर इस वाले पॉइंट को सेटिस्फाई करेगा, इसका मतलब ये इसी साइड होगा। अगर ये पॉइंट सेटिस्फाई नहीं करेगा तो नहीं होगा। जैसे फॉर एग्जाम्पल आप रोड है, ये रोड है, आप यहां पे जा रहे हो ऐसे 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 ऐसे, अगर आप गुटखा खाते हो <laughs> गुटखा, हाँ गुटखा अगर खाते हो और गुटखे की दुकान ये है, तो आप गुटखे के साइड जाओगे, और गुटखा नहीं खाते होगे तो अपना चले जाओगे और कहीं, समझ रहे हो? तो आपको क्या करना है, इस लाइन के अकॉर्डिंग कोई भी एक पॉइंट ले लेना है। जरूरी नहीं है कि आप ओरिजिन ही लो, ये सिर्फ डायरेक्शन को देखने के लिए होता है। मैंने बोला ना, इस लाइन के पास दो ही ऑप्शन है, या तो इधर या उधर, और कोई ऑप्शन नहीं है, आधा अधूरा कोई ऑप्शन नहीं है, ठीक है, दो ही ऑप्शन है। तो हम यहां पे कोई भी पॉइंट ले सकते हैं, आप चाहो तो यहां भी ले सकते हो, ऐसा कोई कंपलसरी कंडीशन नहीं है कि और अब ओरिजिन ऐसा छोटा पॉइंट है, जीरो जीरो है, उसका कैलकुलेशन भी आसान रहती है और दिख भी रहा साफ साफ, तो इसलिए ले रहे हैं जीरो जीरो। आपका मन करे वो पॉइंट ले लो, अगर वो सेटिस्फाई कर गया तो उसी साइड हो जाएगा आंसर, समझ रहे हो? तो चलो हमने क्या करा, इसमें पुट कर दिया, क्या कर दिया इसमें पुट कर दिया zero comma zero, put zero comma zero, तो zero plus zero zero, four बड़ा है जीरो से, ट्रू कंडीशन आ रही है, फोर बड़ा है जीरो से, ट्रू कंडीशन आ रही है, इसका मतलब इस लाइन का आंसर इस साइड है। अब तुम बनाने को तो ऐसे बना सकते हो, क्या ये लाइन है, ये पूरा डार्क कर दो ऐसे ऐसे करके, नीचे पूरा ऐसे, समझ रहे हो, पूरा ऐसे खराब कर दो, दिख ही ना कुछ भी <laughs> ठीक है, कर सकते हो। लेकिन अब हम थोड़े बड़े हो गए तो हम ये कर सकते हैं, हमें पता है कि इस लाइन का आंसर यहाँ है, तो आप सिर्फ एरो बना दो ना इस तरीके से, तो भी आपका काम चलेगा कि समझ में आ जाएगा कि इस लाइन का आंसर इस साइड है, ठीक है। चलो इतनी बात समझ में आ गई। अच्छा एक बात और बता देता हूं, अगर by chance x plus y less than four होता, इक्वल टू यहाँ ना होता तो क्या फर्क पड़ता? कुछ भी फर्क नहीं पड़ता। बस ये लाइन जो बनाई है ना, ये वाली लाइन, बस ये वाली जो लाइन है वो डॉटेड फॉर्म में होती। कैसी होती? सेम बनती है, डॉटेड फॉर्म में होती, अगर इक्वल टू यहाँ पे नहीं होता तो। लेकिन यहाँ पे तो इक्वल टू है, इसलिए हमने पूरी डार्क लाइन बनाई है, अदरवाइज ये डॉटेड फॉर्म में बनती। ठीक है, बस इतना सा चीज ये है। अच्छा, अब हमारे पास कौन सी लाइन है? ये है। अगर मैं इसको कंसीडर कर लूं पहले, क्या x is equal to zero, तो x equal to zero line कहां होती है? x is equal to zero line कहां होती है? y axis पे होती है ना, क्योंकि y axis पे x zero होता है। तो मैं येलो कलर से बना देता हूं x equal to zero line. ओए ये क्या होगा, ठीक है, एक मिनट ये इरेज कर दूंगा अभी, ठीक है। तो ये पहले x equal to zero बना लेते हैं। ये लाइन हमारी होगी x equal to zero, लेकिन हमसे तो बोला है x zero के इक्वल भी है, ठीक है, ग्रेटर भी है। ग्रेटर का मतलब क्या होता है? x positive, और x positive कहाँ है? इधर साइड होता है ना, राइट साइड। तो इसका एरो हम यहां बना लेते हैं इस साइड, ठीक है, इसका एरो हमने यहां बना लिया, क्लियर, ठीक है, इस तरीके, ठीक है। अच्छा जी, और ये फोर कॉमा जीरो है, ठीक है, ये हो गया। अच्छा, अब हमारे पास ऐसी y कंसीडर करा, y equal to zero. अब y equal to zero कहां होता है? x axis पे होता है ना, y is equal to zero होता है x axis पे। तो मैंने ये ब्लू कलर से लाइन बनाई है, वो y equal to zero represent करेगा। लेकिन y greater than zero भी है, यानी y के लिए पॉजिटिव, यानी कहां हुआ? ऊपर साइड। आपको लेना होता है इनका कॉमन पार्ट। अब तीन लाइन होगी ना हमारे लिए। देखो इस लाइन का आंसर जो है, इस लाइन का जो आंसर है वो नीचे है, ठीक है, इस लाइन का आंसर क्या है? नीचे है, समझ रहे बात को। इस लाइन का आंसर इस साइड है और इस लाइन का, इस लाइन का आंसर ऊपर साइड है, समझ रहे हो। तीन है यहाँ पे, देखो एक तो हमारी लाइन इधर है, येलो वाली देखो, येलो वाली इधर, इस लाइन का नीचे और इस लाइन का ऊपर। तो क्या लग रहा है आपको, मतलब इस लाइन से ऊपर, इस लाइन से नीचे, इस लाइन के इधर, तो क्या कॉमन पार्ट हमारा ये वाला आएगा? ध्यान से देखो, बताओ, तो कॉमन पार्ट देख पा रहे हो? तो अगर कॉमन पार्ट आपको दिख गया है तो इसी को बोलते हैं कॉमन पार्ट को वैसे फीजिबल रीजन। क्या बोलते हैं? जो कॉमन पार्ट होता है इसको कोई बोलते हैं फीजिबल रीजन। क्या है? तो भैया कॉमन पार्ट होता है फीजिबल रीजन, ठीक है।
चलो अब देखो, जो मैं हम शुरुआत में बात कर रहे थे कि हमें जेड निकालना है, इसको मैक्सिमम वैल्यू बतानी है, तो बहुत सारे पॉइंट हैं इस लाइन पे, तो, तो अब हमें सारे पॉइंट नहीं लेने होते हैं, सिर्फ कॉर्नर पॉइंट्स लेने होते हैं। क्या लेने होते हैं? सिर्फ कॉर्नर पॉइंट्स ही हमें लेने होते हैं, ओनली कॉर्नर पॉइंट्स। अब कॉर्नर पे कौन कौन सा है? एक तो ये ओ दिख रहा है, इसको चलो ए मान लिया, इसको चलो बी मान लिया, तो कॉर्नर पॉइंट्स कौन से हैं? ओ ए बी। तो बस आपको ओ पे, ए पे और बी पे वैल्यू निकाल लो, जहां मैक्सिमम वो हमारा आंसर, that's all, खत्म क्वेश्चन। तो क्या हम निकाल लेंगे z at zero comma zero यानी ओ पॉइंट कितना आएगा? अच्छा जेड हमारा है क्या, ठीक है ये हटा देता हूं नहीं तो कंफ्यूजन हो जाएगी, कॉर्नर पॉइंट लिख दिया मैंने। तो अब जेड हमारा है three x plus four y, तो जब पॉइंट होता है तो ये एक्स होता है और ये वाई होता है, तो यहां पुट कर दो three into zero plus four into zero कितना आ जाएगा जीरो। फिर z at four comma zero तो थ्री इंटू फोर और वाई जीरो है तो फोर इंटू जीरो, यहां रख रहा हूं मैं एक्स और वाई, ये एक्स और वाई, ठीक है, तो ये ट्वेल्व आएगा। तो z at zero comma four तो एक्स को जीरो और वाई को फोर, तो ये सिक्सटीन आ गया। तो मैक्सिमम कहाँ है? क्या मैक्सिमम सिक्सटीन है? सिक्सटीन है मैक्सिमम। तो आप लिखोगे z maximum equal to sixteen, यानी मैक्सिमम निकालना था हमें, और किस पॉइंट पे है? एट, ए पॉइंट, ये हमारा कौन सा पॉइंट था वैसे, बी लिया था हमने, वैसे तो ए बी से कोई फर्क नहीं पड़ता, एट जीरो कॉमा फोर, मेन तो ये ना जीरो कॉमा फोर पे है, ठीक है, क्लियर हो गया सबको बात। तो आपको ये बता देना कि किस, ठीक है, किस तरीके से किस पॉइंट पे है और कितनी वैल्यू है, तो ये दोनों चीज आपको बतानी है। अब आपने एनसीईआरटी में हमेशा आंसर मैच करवाता हूँ, मैच कर लेते हैं। तो लिखो ये लिखा है maximum z equal to sixteen at zero comma four, clear. तो आपको इस तरीके से करना है, क्लियर है, नोट कर लो इसको अच्छे से। अब ऐसे ही क्वेश्चन होंगे तो आपको रिवीजन हो जाएगा।